हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पंकज कुमार, आपका मेंटर, और आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे Stomach में Digestion कैसे होता है। तो सबसे पहले हम लोग ये सीखते हैं कि Stomach का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो देखो, आपको मालूम है Stomach जो है ना वो एक बेसिकली जे शेप स्ट्रक्चर है, राइट। और इसके फोर पार्ट्स हैं। पहले वाले पार्ट को हम लोग फंडस बोलते हैं। Fundus is followed by cardiac है, कार्डियक के बाद बडी है, बडी के बाद पाइलोरस है, है ना। और पाइलोरस इसका अंतिम पार्ट है। और पाइलोरस जो है वो कहां से कम्युनिकेट करता है, वो पाइलोरस बाद में जाके इंटेस्टाइन से कम्युनिकेट करता है। तो ये तो आपकी स्ट्रक्चर हो गई। ओके, स्ट्रक्चर के बाद हम लोग डिस्कस करते हैं इसकी हिस्टोलॉजी के बारे में। पूरी की पूरी एलिमेंट्री कनाल की हिस्टोलॉजी कैसी होती है। तो देखो, हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर देखें तो ये फोर लेयर का बना होता है। जो सबसे बाहरी लेयर होता है उसको हम लोग कहते हैं सिरोसा, प्राइमरीली अब कोलेजन का बना होता है। सिरोसा के बाद मस्कुलरिस है, मसल लेयर्स है। और हम लोग क्या देखते हैं, बाहर की तरफ सर्कुलर मसल, अंदर की तरफ लॉन्गिट्यूडनल मसल है। इसके अंदर होता है सब म्यूकोसा, राइट, और सब म्यूकोसा के बाद होता है म्यूकोसा। पूरी की पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर में हम लोग यही एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर पूरा एलिमेंट्री कैनाल में हम लोग देखेंगे। एक बात ध्यान देने वाली बात है कि जितने भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं ना, वो सब म्यूकोसा में होते हैं, सभी के सभी, केवल एक को छोड़ के। वो एक कौन सा है? ब्रूनर्स ग्लैंड है। ब्रूनर्स ग्लैंड कहां पाया जाता है? तो ये ड्यूोडेनम के सब म्यूकोसा में पाया जाता है। Otherwise all glands are present in mucosa. Okay, तो चलो फिर हम लोग Stomach में कौन कौन से ग्लैंड हैं उसके बारे में बात करते हैं, है ना। तो देखो, Stomach के यदि आप सरफेस को देखोगे ना, तो सरफेस में कुछ रफ स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग रुगे बोलते हैं। उसके और अंदर स्ट्रक्चर हम लोग को और डिटेल में हम लोग माइक्रोस्कोपिक उसको एनालाइज करें तो पूरे Stomach के सरफेस पे गैस्ट्रिक पिट्स होते हैं, और पिट्स में ना सीरीज में, सीरियल में सेल्स लगे होते हैं, और हर एक सेल का अपना एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, राइट। तो गैस्ट्रिक ग्लैंड के अंदर में यदि हम लोग बोलें तो तीन मेन कैटेगरी होता है, वैसे एक और होता है जिसको हम लोग इंटेरो एंडोक्राइन कहते हैं। एनीवे, पहले जो तीन होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो पहला कौन सा है? पहला है म्यूकस सेल या गोबलेट सेल्स। इसका काम क्या होता है? म्यूकस का फॉर्मेशन करना। क्योंकि देखो, जितनी भी डाइजेस्टिव प्रोसेस होती है वो म्यूकस के ऊपर में होती है, और म्यूकस का काम होता है जो Stomach की जो लाइनिंग है, जो एपिथेलियल लाइनिंग है, उसको प्रोटेक्ट करना।
The second is what we call a peptic cell और चीफ सेल्स। वो क्या करता है? वो proenzyme in the form of pepsinogen का फॉर्मेशन करता है। अब देखिए, जो भी एंजाइम्स होते हैं इस गैस्ट्रिक पिट में वो सभी के सभी इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। ऐसा क्यों? वो ऐसा इसलिए कि यदि वो एक्टिव होंगे तो उनका मेन काम क्या है? प्रोटीन को डाइजेस्ट करना। और गैस्ट्रिक पिट्स भी किस चीज की बनी हुई है? प्रोटीन की बनी हुई है, तो गैस्ट्रिक पिट को ही डाइजेस्ट कर देता है। यही वजह है कि जो भी एंजाइम्स होते हैं वो इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं, राइट। चलो एक और सेल्स के बारे में बात करते हैं, वो, वो कौन सा है? पेराइटल सेल्स या फिर ऑक्सिनेटिक सेल्स। ओके, तो इसका काम क्या होता है? ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रीट करते हैं और साथ में जीआईएफ यानी गैस्ट्रिक इंट्रिंसिक फैक्टर सिक्रीट करते हैं। गैस्ट्रिक इंट्रिंसिक फैक्टर एक प्रोमिनेंट रोल प्ले करता है विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन में, राइट। और यदि ये ना हो, विटामिन बी ट्वेल्व अब्जॉर्ब नहीं होगी, जिसके कारण एक डिजीज होता है जिसको हम लोग पेरिनीशियस एनीमिया कहते हैं। Then there is a enteroendocrine cells, mostly यह हार्मोन सिक्रीट करने के लिए जाना जाता है। इसके अंदर हमें गैस्ट्रिन है, सेरोटोनिन है, हिस्टामिन है, right. All these things are actually secreted by enteroendocrine cells. तो ये तो है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। ये गैस्ट्रिक पिट्स में होते कैसे हैं, तो चलिए अभी एक इसका डायग्राम देखते हैं। So this is a gastric pit in front of you, right. तो आप देखो ऊपर में जो आपको नजर आ रहा है, राइट, सो ये क्या है? बेसिकली ये गैस्ट्रिक पिट है और ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर्स जो है उसमें आप क्या देखोगे, सेल लीनियरली अरेंज्ड है। जैसे सबसे ऊपर आप देखो तो क्या है, गोबलेट सेल्स। उसके नीचे आप क्या देखोगे, ऑक्सिनेटिक सेल या पेराइटल सेल्स जो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रीट करता है। उसके नीचे आप क्या देखोगे, चीफ सेल्स जो कि पेप्सिनोजेन का सिक्रेशन करता है। और फाइनली नीचे में आप इंटेरो एंडोक्राइन सेल्स देखोगे जो कि primarily gastrin, histamine, serotonin secrete करता है। ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया। ओके, इसी स्ट्रक्चर को थोड़ा हम लोग बड़ा करके देखें तो आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर नजर आएगा। आप यहां पे भी देखो, you can easily see there, right. So ये जो है हम क्या देख रहे हैं, बेसिकली ये पेराइटल सेल्स है, राइट। और पेराइटल सेल्स का काम क्या होता है? पेराइटल सेल्स का काम होता है कि पेप्सिनोजेन जो इनएक्टिव फॉर्म है उसको वहां से हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो सिक्रीट हो रही है उसको पेप्सिनोजेन को एक्टिव Pepsin में कन्वर्ट करना, right. So that is the gastric pit. चलिए बात करते हैं हम लोग Gastric Juice की। क्या क्या Gastric Juice सिक्रीट होता है। तो पहली बात, Gastric Juice है ना, वो कॉम्बिनेशन ऑफ क्या है, हार्मोन्स और एंजाइम्स दोनों है, राइट। तो पहले हम लोग यहां पे जो सीरीज ऑफ हार्मोन्स और एंजाइम क्या है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तो पहला है गैस्ट्रिन, क्योंकि गैस्ट्रिक Digestion की शुरुआत पहले गैस्ट्रिन से ही होती है, राइट। गैस्ट्रिन क्या है, हार्मोन है, राइट। और निकलता कहां से है, जी सेल से है। और उसका काम क्या है, वो इंटेरोक्रोमाफिन सेल्स और पेराइटल सेल्स दोनों को एक्साइट्स करता है फॉर their respective secretions.
Then we have a serotonin, again it is a hormone. Serotonin का काम क्या है? जी सेल से होता है और ये Stomach मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, यानी रेगुलेटरी रोल पैदा करते हैं। कैसे? हम लोग रेगुलेशंस में इसको सीखेंगे। फिर रेनिन, रेनिन बच्चों में पाई जाती है और रेनिन का मेन काम क्या होता है? मिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट करना। एडल्ट में रेनिन नहीं होता, right. Then we have a pepsinogen. Pepsinogen active form में Pepsin होता है और pepsin is the main gastric enzyme और उसका काम क्या है? प्रोटीन को डाइजेस्ट करना। Okay, then we have a intrinsic factor. Intrinsic factor का सिक्रेशन हम जानते हैं पेराइटल सेल से होता है, एंजाइम है और विटामिन बी ट्वेल्व के ऑब्जर्वेशंस के लिए ये जरूरत होती है। म्यूकस क्या है? बाइकार्बोनेट है, राइट। और बाइकार्बोनेट का काम क्या है? वो हमारी इंटरनल लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है, Stomach के इंटरनल लाइनिंग को, और इसका सिक्रेशन होता है गोबलेट सेल से। Then we have histamine, again it is a hormone. ये इंटेरोक्रोमैफिन सेल से सिक्रीट होती है और ये हिस्टामिन क्या करता है? पेराइटल सेल को स्टिमुलेट करता है। और यदि आपको बहुत भूख लगी है then definitely there is another enzyme what we call ghrelin. So ghrelin भी जो है वो चीफ सेल से निकलता है और सेंस ऑफ हंगर ये हमारे बॉडी के अंदर में जनरेट करता है, right. So these are the gastric juices. थोड़ी बहुत गैस्ट्रिक लाइपेज भी होती है, गैस्ट्रिक एमाइलेज भी होती है। तो गैस्ट्रिक लाइपेज का काम थोड़ा बहुत फैट का Digestion है, गैस्ट्रिक एमाइलेज का काम थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट का Digestion है, राइट। बट Stomach के अंदर में जो मेन Digestion होता है वो प्रोटीन ही है, दूसरा कुछ नहीं है। ओके, चलिए बात करते हैं ये Digestion के डिफरेंट स्टेजेस कैसे हैं। ओके, तो देखो हम लोग इन जनरल तीन स्टेज के बारे में बात करते हैं। पहला हम लोग कहते हैं सिफेलिक। तो सिफेलिक स्टेज क्या है? सिफेलिक स्टेज जो है that is activation of activation of the parietal cell. Parietal cell activate होगा। ओके, जब एक्टिवेट होगा तो वो क्या करेगा? वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड को रिलीज करेगा और इंटेरोक्रोमाफिन लाइक सेल से क्या करेगा? हिस्टामिन को रिलीज करेगा। Okay, so that is a cephalic phase. Cephalic के बाद नेक्स्ट फेज हमारा आता है that is gastric phase. तो गैस्ट्रिक फेज का काम क्या है? गैस्ट्रिक फेज का काम ऑब्वियसली Gastric Juice का सिक्रेशन करना है, राइट। तो यहां पे जो पेप्सिनोजेन और हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो रिलीज होते हैं और यहां पे पूरी जब Digestion हो जाती है तो तीसरी स्टेज में हम लोग इंटेस्टाइनल फेज में आते हैं। तो इंटेस्टाइनल फेज में क्या होता है? काइम स्मॉल इंटेस्टाइन में जाती है और वहां उसका फर्दर Digestion होता है। So these are the three stages what we see, that is the cephalic, the gastric and the intestinal phase. Okay, चलो बात करते हैं Stomach में Digestion कैसे होता है। या पहला सवाल यह है कि फूड जब Stomach के अंदर में आ रहा है तो Stomach को कैसे पता चलता है कि फूड उसके अंदर आ गया? तो देखो इसका जवाब यह है कि फूड के अंदर में जो प्रोटीनीशियस कंटेंट है वही हमारे गैस्ट्रिक Digestion प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है। ओके, तो आप देखिए प्रोटीनीसियस कंटेंट के कारण गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिन हार्मोन का सिक्रेशन होता है, और गैस्ट्रिन हार्मोन क्या करता है, वो एक्साइट्स करता है ईसीएल को पेराइटल सेल से बाकी एंजाइम्स को सिक्रेट करने के लिए। ओके, अब देखिए ये जो गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रेशन है ना, ये रेगुलेटेड है, यानी इसमें पॉजिटिव कंट्रोल और नेगेटिव कंट्रोल दोनों है, पॉजिटिव फीडबैक नेगेटिव फीडबैक। होता क्या है कि पॉजिटिव फीडबैक क्या करता है, वो एक्साइट करता है इसके सिक्रेशन के लिए, नेगेटिव फीडबैक क्या करता है, इसको इनहिबिट करता है, जरूरत ना हो तो उसके सिक्रेशन ना हो। ओके, तो जनरली हम लोग क्या देखते हैं, रेगुलेशन जो है ना चार तरह के सेल से रेगुलाइज होती है, या चार तरह के सेल्स होते हैं जो रेगुलेटरी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करते हैं। जैसे पेराइटल सेल्स हो गया, ये तो मेन सेल्स हो गया, right, then we have a G cells, D cells and enterochromaffin like cells. ये तीन सेल मेनली जो है ना वो रेगुलेटरी रोल में पार्टिसिपेट करते हैं। ओके, तो अभी देखिए जब पेप्सिनोजेन हाइड्रोक्लोरिक एसिड से मिलेगा तो क्या होगा, Pepsin बनेगा, और Pepsin क्या करता, प्रोटीन को डाइजेस्ट करके पेप्टोन्स एंड प्रोटियोजेस बना देता है। यहां पे small quantity of gastric lipase भी होता है, गैस्ट्रिक एमाइलेज भी होता है, जिलेटिनेज भी होता है, तो ये भी थोड़े बहुत Digestion प्रोसेस में पार्टिसिपेट करते हैं। बट फिर से कह रहा हूं, यहां पे Digestion मेनली प्रोटीन का ही होता है। ओके, एक और इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है इंटेरोगैस्ट्रॉन का। अब सोचो Digestion हो गया, मान लो Stomach के अंदर में Digestion प्रोसेस हो गया, right, now the chyme will move into the small intestine. तो there must be mechanism जिसमें Stomach को पता चलना चाहिए कि अब फर्दर उसके Gastric Juice के सिक्रेशन की जरूरत नहीं है, right. So that is actually being done by the enterogastrone. तो इंटेरोगैस्ट्रॉन क्या करता है, ये काइम के सिक्रेशन के बाद ये निगेटिव फीडबैक को इनिशिएट करता है थ्रू सोमैटोस्टैटिन। तो सोमैटोस्टैटिन क्या करेगा, ये गैस्ट्रिन को रोक देगा, ईसीएल को रोक देगा, पेराइटल सेल को रोक देगा, और फाइनली एंजाइम्स का सिक्रेशन हम लोग नहीं देखेंगे। फाइनली हम लोग ये गैस्ट्रिक सिक्रेशन का रेगुलेशन कैसे होता है इसके बारे में बात करते हैं। तो आप ये डायग्राम देखो, ये डायग्राम में आपको, अ, पेराइटल सेल नजर आ रहा है, और पेराइटल सेल जो है वो पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक के कंट्रोल में है। तो पहले पॉजिटिव फीडबैक के बारे में बात करते हैं, यानी वो कौन सा प्रोसेस है जो कि पेराइटल सेल से हाइड्रोक्लोरिक एसिड के सिक्रेशन में मदद कर रहा है। तो देखो तीन मेन तरह के हम लोग रेगुलेशंस को आइडेंटिफाई करते हैं। एक हम लोग कहते हैं एसिटाइलकोलिन, दूसरा हम लोग कहते हैं हिस्टामिन, तीसरा हम लोग कहते हैं गैस्ट्रिन। ओके, तो आपको मालूम है एसिटाइलकोलिन क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर्स है, और वो चूंकि न्यूरोट्रांसमीटर्स है तो इंटेरिक न्यूरॉन के द्वारा काम करता है। ऐसे आप डायग्राम में भी देखो, वो इंटेरिक न्यूरॉन पर काम कर रहा है, वो फाइनली एचसीएल को एक्साइट कर रहा है, पेराइटल सेल को एक्साइट कर रहा है for the HCl secretions. Okay, similarly हम यहां पे क्या देख रहे हैं, there is a regulatory molecule that inhibits acid secretion, वो क्या है, सोमैटोस्टैटिन है। तो सोमैटोस्टैटिन का काम क्या है, निगेटिव फीडबैक करना। ये क्या करता, जी सेल्स को भी रोक देता है, ईसीएल को भी रोकता है, पेराइटल सेल्स को भी रोकता है, ताकि उसका सिक्रेशन ना हो। मैंने आपको पहले कहा पॉजिटिव और निगेटिव दोनों कंट्रोल होता है। और यदि हम लोग हिस्टामिन के बारे में बात करें तो हिस्टामिन का क्या है, एक पैराक्राइन है ये, और ये क्या करता, ये, अ, ईसीएल से रिलीज होता है और गैस्ट्रिन को स्टिमुलेट करता है, जो कि बाद में जाके, अ, पेराइटल सेल को स्टिमुलेट करता है इसके फर्दर सिक्रेशंस के लिए, राइट। तो इस तरह हम लोग देखते हैं कि, अ, रेगुलेटरी एक्सरसाइजेस होते हैं Stomach के अंदर में डाइजेस्टिव एंजाइम के सिक्रेशंस के लिए। ओके, चलिए बात करते हैं गैस्ट्रिक डिजीज की। तो एक बड़ा कॉमन डिजीज है वो है पेप्टिक अल्सर या गैस्ट्रिक अल्सर बोलो। ओके, तो देखो क्या होता है कि जो Stomach के एंजाइम्स हैं, जैसे Pepsin है, यदि वो Stomach के वॉल तक पहुंच गया तो Stomach के वॉल को इन्फ्लेमेट कर देता है, जिसको हम लोग पेप्टिक अल्सर कहते हैं, right. So that is one thing. The second is what we call achlorhydria. Now achlorhydria क्यों होता है? एक्लोरोहाइड्रिया तब होगा when there is a poor secretion of hydrochloric acid and a GIF, gastric intrinsic factor. क्योंकि आपको मालूम है जीआईएफ का क्या रोल होता है? जीआईएफ का रोल प्राइमरीली होता है, अ, विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन में। और विटामिन बी ट्वेल्व की जरूरत कहां होती है? इसकी जरूरत होती है, अ, आरबीसी के मैचुरेशन में। सो ऑब्वियसली विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होगा तो आरबीसी नहीं होगा, यानी ब्लड की कमी हो जाएगी, जिसको हम लोग एनीमिया कहते हैं। लेकिन विटामिन बी ट्वेल्व के कारण जो एनीमिया होता है उसके लिए हम लोग टर्म का इस्तेमाल करते हैं pernicious anaemia, right. So these are the two common gastric diseases what we know. So let's conclude the sessions. आज हम लोगों ने, अ, Stomach में Digestion कैसे होता है इसके बारे में बात की, और हम लोगों ने ये देखा कि कैसे कॉम्बिनेशन ऑफ एंजाइम्स और हार्मोन्स पूरे के पूरे Stomach में Digestion के प्रोसेस को अंजाम देते हैं। फिर से बोलूं, Stomach में प्राइमरीली प्रोटीन का Digestion होता है, हालांकि थोड़े बहुत फैट्स और कार्बोहाइड्रेट्स का भी Digestion हो जाता है। अगले सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इंटेस्टाइन में किस तरह से Digestion होता है, क्योंकि ये भी partly digested food finally intestine में जाएगा। तो आप मुझे ज्वाइन कीजिए अगले सेशन में, जहां पे इंटेस्टाइन में Digestion कैसे हो रहा है उसकी हम लोग बात करेंगे, राइट। Thank you.